हे गाइस, देखोगे रेल विकास निगम लिमिटेड RVNL किस कदर भागता हुआ नजर आ रहा है ना, मतलब समझो कि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर बहुत मोटा पैसा बनाया है। अब ये जो कंपनी है ना, एक बहुत बड़ी कंपनी बन रही है, बहुत का मतलब बहुत बड़ी कंपनी बन रही है। आखिर ऐसा क्या खबर आ गया कि इस कंपनी का किस्मत बदलने जा रहा है और शेयर होल्डर्स को मतलब समझो कि भाई उनकी तो लॉटरी लगी चुकी है। आज के रेट में ग्यारह बारह परसेंट स्टॉक दौड़ता हुआ नजर आया है और पिछले एक महीने में इसने ट्वेंटी थ्री परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है। देख लीजिए पूरा, मतलब अगर हम देखते हैं तो मतलब ये पूरे तीन चार महीने से ये पूरा कंसोलिडेट कर रहा था, एकदम साइड वे में चला गया और फिर देख लीजिए एक बहुत बड़ी रैली देखने को मिला। पिछले एक साल का भी अगर आप चार्ट देखोगे या पाँच साल का, तो कई बार इसके साथ यही हुआ है। देख लीजिए बहुत लंबे समय से ये कंसोलिडेट कर रहा था, कर रहा था, कर रहा था, फिर तेज़ी आया, फिर थोड़ा कंसोलिडेट किया, फिर तेज़ी आया, फिर थोड़ा कंसोलिडेट आया, फिर तेज़ी आया। इससे ये पता चलता है हमें कि देखिए अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए किसी स्टॉक को रखना चाहते हैं तो हमें पेशेंस रखना पड़ेगा। जब से ये कंपनी का आईपीओ आया था 2019 से बात करते हैं और, अ, 2022 तक थर्टी टू रुपीज़ था और यहाँ पर भी देख लीजिए नाइनटीन रुपीज़ था, मतलब दो चार रुपये का फ्लक्चुएशन होता था, बस उतना ही। तो देखेंगे one year, two year, three year, four year, तो चार साल तक ऐसे स्टॉक्स में कोई भी बेजान सा रहा, मतलब कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिला। और केवल यहाँ पर देखना चाहोगे तो केवल एक साल में या एक से दो साल में मतलब स्टॉक जिस कदर भागा है ना, मतलब लोगों को रोड पर से मतलब आसमान पे लेकर आ गया है ये कंपनी। इस स्टॉक से हमें कुछ सीखने को मिलता है। क्या सीखने को मिलता है कि अगर कोई अच्छी कंपनी है और नहीं चल रही है तो हमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। इसीलिए वॉरेन बफेट ने भी बोल रखा है कि एटलीस्ट दस सालों के लिए तो आप किसी स्टॉक को होल्ड करो ही करो। और राकेश झुनझुनवाला से हमें सीखना चाहिए। क्या सीखना चाहिए? आज के डेट में राकेश झुनझुनवाला हमारे बीच नहीं है, लेकिन राकेश झुनझुनवाला का टाइटन कंपनी हमारे बीच में है। सोचो, इंसान नहीं है लेकिन उनका इन्वेस्टमेंट अभी भी है। इससे हमें क्या पता चलता है कि भाई पेशेंस एक ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए। याद रखिएगा, सीखो, हर जगह से सीखो। ये मत सोचो कि ये स्टॉक भागेगा बता दो स्टॉक भागेगा। भाई कितना कहाँ तक जाओगे? एक दिन को किसी ने बता दिया, दो दिन, तीन दिन सीख लोगे तो जीवन भर आपको काम देगा। नॉलेज हमेशा आपके साथ रहता है, लेकिन किसी ने बता दिया टिप वो आपके साथ नहीं रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है रेल विकास निगम लिमिटेड, ये जो कंपनी है इसका फुल फॉर्म, तो महाराष्ट्र मेट्रो के लिए ने, मेट्रो के लिए इन्होंने सबसे लोएस्ट बिड लगाया है। कुछ दिन पहले भी ये खबर आई थी कि इन्होंने जो है सबसे लोएस्ट बिड लगाया था। अब भाई सबसे देखो लोएस्ट बिड, देखो लोएस्ट बिड का मतलब क्या होता है यहाँ पर कि सरकार बोलती है कि भाई देखो हमें ये काम करना है, कौन कर कर देगा, कौन करके देगा। तो बहुत सारे कंपनी लोग अपने इंटरेस्ट दिखाते हैं, बहुत सारे कंपनी लोग अपने इंटरेस्ट दिखाते हैं। तो ये कंपनी बोलती है कि भाई देखो मैं तो सौ करोड़ लूँगा और आपका काम कर दूंगा। और सामने वाली कंपनी बोलती है मैं नाइन्टी करोड़ में ही कर दूंगा, और वो कंपनी बोलती है मैं एटी करोड़ में ही कर दूंगा, और ये R V N L rail Vikas Nigam limited बोलता है मैं तो पचास करोड़ में ही कर दूंगा। अब सरकार सोचेगी कि भाई ये कंपनी ने तो बोला कि सौ करोड़ और ये बोला पचास करोड़, तो मैं तो पचास करोड़ वाले के पास ही जाऊँगा ना, हाँ फिफ्टी परसेंट सेव हो जाएगा। तो सरकार इस तरीके से काम करती है। तो, तो यहाँ पर बिड होता है कि भाई बिडिंग लगाओ, कौन कितना बोलता है करके। तो सबसे लोएस्ट जो बिड लगाता है वो रेल विकास निगम लिमिटेड लगाता है हर बार।
अब इसी वजह से इस कंपनी के पास इतने प्रोजेक्ट हो चुके हैं, इतने प्रोजेक्ट हो चुके हैं कि समझो आने वाले पाँच साल भी ये कंप्लीट करता रहा तो कंपनी चलते रहेगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आखिर 100 करोड़ का जो प्रोजेक्ट है वो 50 करोड़, एग्जाम्पल देकर बता रहा हूँ, एग्जाम्पल आप लोगों को समझने के लिए कि ये जो 100 करोड़ का प्रोजेक्ट है ये 50 करोड़ में कैसे काम कर देता है रेल विकास निगम लिमिटेड, इतना मतलब कैसे हो सकता है, एग्जाम्पल समझा समझा रहा हूँ, ठीक है, ये रियल नहीं है, एग्जाम्पल। अब देखो रेल विकास निगम लिमिटेड इसी फील्ड में काम करती है, इनका ये कोर बिजनेस है, तो इनके पास जो स्किल एम्प्लॉयमेंट, जो स्किल लोग होते हैं ना, स्किल लेबर एम्प्लॉय, वो पहले से इनके पास होते हैं, जो वेल टैलेंटेड होते हैं। इनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी होती है, बड़े बड़े मशीनरी वगैरह होता है, इनके पास सॉफ्टवेयर ऐसा होता है कि पहले ये डिज़ाइन कर देते हैं कि भाई हम इतना करेंगे उतना करेंगे। इसकी वजह से इनके पास बहुत मतलब इसी चीज़ में बहुत सारे मैनेजमेंट की एक्सपर्टीज़ बहुत बहुत अच्छी होती है। इनके पास फंड कहाँ से क्या लाना है इनको सब कुछ पहले से होता है। तो ये इस कंपनी में माहिर है, मतलब इस काम में माहिर है, इस वजह से ये सबसे लोवेस्ट बिड लगाते हैं। अब समझ लो जिस कंपनी के पास अच्छा खासा टेक्नोलॉजी नहीं है तो वो तो बोले भाई ये मेरे से थोड़ा लेट हो जाएगा, किसी और से करवाना पड़ेगा, दिक्कत में फंस जाएगी वो कंपनी, तो ज़्यादा पैसा चार्ज करेगी नई मशीनरी वगैरह लाने के लिए। तो ये सब काम RVNL बहुत आसानी से कर देती है, इस वजह से ये सबसे लोएस्ट बिड लगा पाता है। तो ब्रिज हो गया, एलिवेटर हो गया, मेट्रो हो गया, ये सारा जो काम है ना ये रेल विकास निगम लिमिटेड ही करके देगी। इस कंपनी के पास 52,000 करोड़ का ऑर्डर बुक पहले से है। कितना? 52,000 करोड़ का ऑर्डर बुक पहले से है। ये कंपनी के पास 130 प्रोजेक्ट है सर, जिनमें से इन्होंने 70 अ, शायद कंप्लीट कर दिए हैं या फिर ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, मतलब ये काम चल रहा है ऐसा। ये इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेती है कंपनी, हम समझ मान लेते हैं कि यहाँ पे देख सकते हो कि इतने बड़े मतलब पानी में इनको बनाना है ये। आप सोचो ये क्या बहुत नॉर्मल काम है, नहीं नहीं नहीं, इसमें बहुत ज़्यादा फंड की ज़रूरत पड़ेगी। और सोचो ये जो पानी में इस तरीके से इतने बड़े बड़े जो ब्रिज बनाने हैं, क्या ये सब लोग कर पाएंगे? इतना बड़ा टेक्नोलॉजी नहीं होगा सर सबके पास, टेक्नोलॉजी नहीं होगा, क्योंकि आप ज़मीन पे तो बना देंगे बहुत आसानी से, लेकिन जब तक अगर आपको पानी में बनाना होगा ना तो लोग दिक्कत में फंस जाते हैं, क्योंकि लोगों के पास टेक्नोलॉजी नहीं होता। और जहाँ तक कि टनल बनाने की बात होती है सर, टनल बनाने के लिए भी इसमें बहुत ज़्यादा जो है बड़े बड़े जो मशीन होते हैं वो चाहिए होता है। और वो ये जो सारे मशीनें होते हैं ना, वो हो सकता है कि बाहर इंडिया के बाहर से हमें इम्पोर्ट करना पड़ता होगा। अब ये इंपोर्ट में तो हमें भाई ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है और सब लोगों के पास होता भी नहीं है, तो इस वजह से ये यहाँ पर जो है एक कदम बाजी मार लेती है। और मेट्रो वगैरह जब बनाया जाता है ना सर, तो मेट्रो ज़्यादातर जो है ज़मीन के नीचे ही बनाया जाता है, और ठीक है, और ज़मीन के नीचे या तो फिर ज़मीन के ऊपर, ज़मीन के ज़मीन के ऊपर मतलब आ, मतलब खंबे डाल के ऊपर में एकदम जैसे रोड होता है ना हमारे, उस तरीके से नहीं बनाया जाता, ब्रिज टाइप का बनाया जाता है। पूछो क्यों? क्योंकि मेट्रो एक ऐसी चीज़ है जिसे किसी को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, ना ही ट्रैफिक को डिस्टर्ब होना चाहिए, ना कि किसी को घर के आजू बाजू किसी को तकलीफ होना चाहिए, कुछ भी नहीं है। एकदम नीचे से जाओ ज़मीन के अंदर, या तो फिर जब एकदम है तो ऊपर से पिलर देकर एकदम पुल की तरह ऊपर से बनाकर जाओ, ब्रिज की तरह। इस वजह से जो है ये कंप ये जो प्रोजेक्ट होता है थोड़ा मतलब थोड़ा अलग टाइप का होता है, और इसी वजह से ये कंपनी एडवांटेज ले रही है अपने टेक्नोलॉजी और मशीन का।
बहुत सारे एनालिस्ट हैं जिनका target था वन एट्टी फाइव रुपीज़। अब लोग बोलेंगे सर ये तो नाइनटीन नाइनटीन बीस परसेंट का तक का ये नहीं, नहीं सर, ये दिया बहुत पहले गया था, तब जब स्टॉक नहीं दौड़ा था ना तब से, और जब ये स्टॉक वन थर्टी रुपीज़ या वन ट्वेंटी रुपीज़ के बाजू में था तभी वन एट्टी फाइव का target दिया गया था। और ये मतलब समझो कि वहाँ से भी स्टॉक जो है डबल होने की ताकत रखता है। और एक भी इंसान का नहीं मानना है कि बेचो, सभी लोगों का मानना है, पाँच लोगों का मानना है कि भाई खरीदो, ज़ीरो लोगों का मानना है कि बेचो, और ज़ीरो लोगों का मानना है कि होल्ड करो। होल्ड भी मत करो, होल्ड करके क्या करोगे जब आपके पास चीज़ है ही नहीं तो होल्ड कैसे करोगे भाई। तो इनका मानना है कि केवल खरीदो खरीदो खरीदो। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये बड़े बड़े जो रिसर्चर हैं उनका मानना है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बिल्कुल आराम से।